अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है Safe Stacking and Storage के हवाले से। Element number 8 nebosh new syllabus के यूनिट 2 का हम डिस्कस कर रहे हैं और इसके अंदर आज का हमारा टॉपिक है Safe Stacking and Storage। और कंप्लीट अगर आप इसको टॉपिक का नाम है Prevention of Falling Material Materials Through Safe Stacking and Storage। अब इसमें सबसे पहला Safe Stacking and Storage है क्या? स्टोरेज तो आपको मालूम होगा, किसी भी चीज़ को महफूज करना, किसी भी चीज़ को स्टोर करने के मानों में आता है। स्टैकिंग होता है किसी चीज़ को तरतीबवार, उसकी टाइप को सामने रखते हुए, उसकी नेचर को सामने रखते हुए। फॉर एग्जांपल, एक तरह की चीज़ एक ही जगह पे स्टोर की जाएगी, स्टैक की जाएगी, दूसरी तरह की तो मतलब आपस में चीज़ें मिक्सअप नहीं की जाएंगी। अब इसके अंदर if housekeeping is not properly manage it can, अगर हाउस कीपिंग प्रॉपरली मैनेज नहीं होगी तो फिर क्या होगा? Hinder safe movement around the work place. ये क्या करेगा कि अगर हाउस कीपिंग प्रॉपर नहीं होगी, चीज़ें बिखरी पड़ी रहेंगी, चीज़ें सामने पड़ी रहेंगी, तो इसके नतीजे में जो सेफ मूवमेंट है वो क्या होगी अराउंड द वर्क प्लेस, वो छुप जाएगी, क्योंकि चीज़ें बीच में आ जाएंगी, जिसके नतीजे में सेफ मूवमेंट पॉसिबल नहीं होगी। ब्लॉक लाइट, जब आप बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक स्टोरेज कर देंगे या हीप्स क्रिएट कर देंगे, पहाड़ियां बना देंगे, चोटियां बना देंगे छोटी-छोटी, तो ऐसी सूरत में रोशनी जो है उसको रास्ता नहीं मिलेगा। Block access to essential services, और माइट बी पॉसिबल है कि एसेंशियल सर्विसेज के आपके वहां पे पीने का पानी हो सकता है, उससे ज्यादा एसेंशियल में हम ये ले सकते हैं कि आपने क्या किया है कि इमरजेंसी गेट या फायर एस्केप रूट जो है उसको ही ब्लॉक कर दिया है। Stacks and piles can present danger of collapse, कि जब आप स्टैक इस तरह से बनाएंगे, पाइल्स ऊपर पहाड़ी नुमा चोटी नुमा बनाएंगे, तो ऐसी सूरत में बीच में से कोई भी चीज अगर वहां से निकलती है, क्रम्बलिंग, अ, होता है ये सारा अमल, तो उस दौरान में कोई चीज निकलती है तो ऐसी सूरत में वो सारे का सारा कोलैप्स कर जाएगा। Then lead to stacked materials toppling over. Stacked materials toppling over क्या होगा कि जितना भी आपने स्टैक मटेरियल रखा हुआ है तो वो उलट सकता है, वो गिर सकता है, वो सड़क के किसी भी जानिब गिर सकता है। ये तमाम तर वजूहात हाउस कीपिंग प्रॉपरली मैनेज न होने की वजह से हमारे सामने आती हैं। Then we have sufficient space needed for storage of material. अब हमें सफिशिएंट स्पेस रिक्वायर्ड है किसके लिए? स्टोरेज ऑफ मटेरियल के लिए। Number 1, storage areas clearly defined. जो इतने भी स्टोरेज एरियाज होंगे वो क्लियरली डिफाइंड होंगे कि ये फलां एरिया है, ये फलां पर्पस के लिए है, ये फलां पर्पस के लिए है। तो तमाम तर चीजें इस तरह से, आ, हर चीज़ के लिए आपने पहले से जो चीज़, पहले से जो जगह है वो आइडेंटिफाई कर देंगे, डिफाइन कर देंगे आप वहां पर। Separate areas for different items, nature या टाइप को सामने रखते हुए जो डिफरेंट आइटम्स हैं उनको आप सेपरेटली रखेंगे। Segregation of certain materials and substances, example gas bottles. ये बात कर रहे हैं कि हमने पहले भी ये टॉपिक डिस्कस किया, सेग्रीगेट होता है अलग अलग करना, कि किसी भी जगह पे हैजर्डस मटेरियल है, सब्सटेंसेस हैं, for example gas cylinder, gas bottles, gas bottle से मुराद गैस सिलेंडर हैं, फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन के हैं और किसी गैस के सिलेंडर हैं, एलपीजी के हैं, सीएनजी के हैं, तो ऐसी सूरत में जितनी भी गैस बॉटल्स हैं उनकी प्रॉपर स्टोरेज की जाएगी, प्रॉपर लेबलिंग की जाएगी। और कभी भी याद रखिएगा कि ऑक्सीजन सिलेंडर्स को कभी भी दूसरे सिलेंडर्स के, फ्लेमेबल सिलेंडर्स के साथ नहीं रखना आपने। Clean and tidy areas routinely inspected, appropriate warning signs, warning signs वहां पर मौजूद होने चाहिए ताकि Safe Stacking और स्टोरेज हो। No work activities in storage areas, कि आप कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म नहीं करेंगे स्टोरेज एरियाज में। उसके बाद जी हमारे पास आता है स्टैकिंग। जब आप स्टैकिंग करेंगे तो क्या करेंगे, each stack for one material only, कि आपने जब भी स्टैकिंग करनी है, जब भी आपने चीजों को रखना है तो each stack for one material only, कि एक स्टैक जो होगा वो एक ही मटेरियल के लिए होगा, आप मटेरियल मिक्स अप नहीं कर सकते। सेट मैक्सिमम स्टैक हाइट, जितना ज्यादा पॉसिबल हो उतनी हाइट तक आप उस स्टैक लगाएं। Stack should be vertical, understood है कि ये वर्टिकल होंगे, आपकी खड़ी शक्ल में होंगे, अपराइट होंगे। Use pallets to keep material off the ground. Pallets क्या होते हैं, ये बेसिकली किसी भी आ, आपकी मटेरियल को ग्राउंड से ऊपर उठाए रखते हैं, उसमें मुआवनत देते हैं। इससे जब भी उसको लिफ्टिंग और लोवरिंग में हमें ये चीज हेल्प देगी। Allow space between stacks for safe movement, protect stacks from being struck by vehicle. तो हम स्टैक्स को प्रोटेक्ट करेंगे कि वो व्हीकल्स वगैरह के साथ ना टकराएं। ये हमारा इसका टॉपिक कंप्लीट हुआ। आ, अगला लेक्चर जो है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है और वो है confinedspace के ऊपर। उस लेक्चर के साथ बहुत जल्द आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।